अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सबके सब जो हैं बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज हम 9th class के exercise 2.3 जो उसे मुकम्मल तौर पर सॉल्व करेंगे, लेकिन इस वक्त स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को एक वॉलपेपर नजर आ रहा होगा जिसमें तमाम क्वेश्चंस की टाइमिंग आप देख सकते हो। लेकिन मैं प्रेफर ये करूँगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए और वहाँ जाकर जो टाइम कोड है उनकी मदद से आप अपने रिक्वायर्ड क्वेश्चन या क्वेश्चन के पार्ट तक पहुँचिए, ठीक है। दोबारा से एक्सरसाइज की तरफ आते हैं तो क्वेश्चन नंबर वन जो है आ, सबसे पहले हम उसे पढ़ेंगे, समझेंगे इसमें क्या कहा जा रहा है और उसके बाद इन पार्ट्स को सॉल्व करना शुरू करेंगे। लेकिन इस क्वेश्चन को आप जब तक नहीं समझ सकते जब तक आपको जैसे ये ना पता हो Radical Expression किसे कहा जाता है, Exponential Notation किसे कहा जाता है। जब आपको ये पता चल जाएगा तो फिर आप आ, इन क्वेश्चन इस क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है वो भी अच्छे से समझ पाओगे और फिर क्वेश्चन सॉल्व करने में आपको आसानी होगी, ठीक है। तो हम स्टेप वाइज जो है आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Radical Expression के ऊपर, ठीक है। तो Radical Expression के ऊपर बात करूं तो पहला इसमें वर्ड है Radical. आप लोगों को ये पता होना चाहिए Radical किसे कहा जाता है। तो आ, इसी चैप्टर के पिछले पेजेस पे आप जाएंगे तो वहाँ पर आपको एक टॉपिक मिलेगा Radical एंड रेडिकेंट्स, ठीक है। तो इस एक्सरसाइज के अंदर आ, आप लोगों को आ, ये सिखाया गया कि Radical और रेडिकेंट्स जो होते हैं उसके साथ कैसे डील किया जाता है। तो आपको ये पता होना चाहिए Radical किसे कहा जाता है, Radicand किसे कहा जाता है, ठीक है। Radical के साथ साथ Radicand का भी पता होना चाहिए। तो इसको आसान लफ्ज़ों में मैं समझाऊं तो देखिए Radical का मतलब होता है ये सिंबल, ठीक है। उर्दू में इसे जिसे इलामत कहा जाता है, जैसे कि प्लस जो है उसका सिंबल क्या होता है, ये माइनस जो होता है उसका सिंबल ये, डिवीजन का सिंबल ये। इसी तरह Radical का वर्ड होता है। Radical जब भी आएगा तो इसका सिंबल कौन सा होता है, ये होता है, ठीक है। तो आप इसको Radical कहते हैं, ठीक है। मैं तो आ, इस पूरी इक्वेशन के ऊपर भी बात कर लेते हैं। एक्चुअली हमारा मेन कंसर्न जो है इसके साथ है, ठीक है। आ, ये जो है x किसी भी नंबर को शो कर रहा है जो कि इसके इक्वल है, ठीक है। तो इसलिए आप x पे मत ध्यान दें, ठीक है। आ, ये इक्वेशन के फॉर्म में यहाँ पर लिखा हुआ है, लेकिन Radical और Radicand को समझने के लिए आपको मेन फोकस इस हिस्से पे करना है और आपके क्वेश्चन भी इसी तरह के हैं। आप अगर ऊपर देखेंगे तो आप यहाँ पर देख भी सकते हो, ठीक है। तो Radical का I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। मैं साथ साथ लिखता जाता हूँ, जैसे कि ये Radical कहलाएगा इस पूरे हिस्से के अंदर, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। तो ये मैंने Radical लिख लिया। अब Radicand किसे कहा जाता है, तो देखिए जो Radical के अंदर जो भी नंबर होता है ना, जिस जो कि यहाँ पे ए से रिप्रेजेंट किया गया है, तो यहाँ पे जो भी नंबर होगा तो उसे Radicand कहा जाएगा। मैं एक बार लिख देता हूँ यहाँ पर, तो ये लिख दिया मैंने Radicand, ठीक है। तो सिंबल जो है उसे Radical कहा जाता है, उसके अंदर जो भी नंबर होता है उसे Radicand कहा जाता है। अब बाकी रह गया ये एन, ठीक है। तो इसे क्या कहा जाता है, इसे इंडेक्स कहा जाता है। मैं लिख देता हूँ पूरा, इसे बोला जाता है इंडेक्स ऑफ Radical, ठीक है, लेकिन मुख्तसर इसे इंडेक्स कहा जाता है। तो ये मैंने ये भी लिख दिया। बस आप लोगों को इन तीन चीज़ों का पता होना चाहिए, क्योंकि समझाने वाला जो है जब भी कहे Radical तो आपको पता होना चाहिए किसे कहा जाता है, Radicand का वर्ड इस्तेमाल करे तो वो भी पता होना चाहिए, इंडेक्स का वर्ड इस्तेमाल करे तो वो भी पता होना चाहिए, ठीक है। तो अभी तक आपने क्या सीखा, Radical और Radicand किसे कहा जाता है ये सीखा है, ठीक है। अब हम ऊपर चलते हैं। ऊपर Radical के साथ जो है आप लोगों को वर्ड जो देखने को मिला था Expression का था, ठीक है। तो Expression किसे कहा जाता है, तो इंडिविजुअली Expression के बारे में बताऊं, छोटी क्लासेस में आप लोगों ने पढ़ा होगा, लेकिन वीक बच्चों के लिए मैं बता देता हूँ। Expression जो है एक मैथमेटिकल स्टेटमेंट है, एक मैथमेटिकल सेंटेंस है, जैसे टू प्लस थ्री, ठीक है, तो ये क्या है, ये एक Expression है, ठीक है। इसी तरह टू एक्स प्लस फाइव, ये भी एक Expression है। इसी तरह अगर मैं यहाँ पे लिख दूँ टू एक्स, तो ये भी एक Expression है, ठीक है। और, और इसके अलावा जैसे आसान लफ्ज़ों में इसकी डेफिनेशन ये होती है कि जब भी math के नंबर्स को इलामतों के साथ, जैसे प्लस हो गया, माइनस हो गया, डिवीजन हो गया, मल्टीप्लाई हो गया, इसी तरह मुख्तलिफ फंक्शंस के थ्रू जब दो न, दो या दो से ज़्यादा नंबर्स आपस में जुड़ते हैं तो बनने वाली चीज़ जो है वो Expression कहलाती है। जैसे इधर टू एक्स के साथ आ, ये वेरिएबल है, ये कोफिशिएंट है, तो ये दोनों आपस में क्या हो रहे हैं, मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो इसलिए Expression हो गया। ये दोनों तो ऐड हो रहे हैं, तो इसलिए क्या हो गया, Expression हो गया। आ, इधर जो है दो से ज़्यादा नंबर्स जो हैं आपस में एक दूसरे के साथ आ, किसी न किसी ऑपरेशंस के थ्रू जुड़े हुए हैं, तो ये भी Expression हो गया, ठीक है। आ, इसी तरह हमारे अगर क्वेश्चंस को देखें तो यहाँ पर आ, ये माइनस सिक्सटी फोर जो है, आ, मैं नीचे लिख लेता हूँ आपको ताकि समझ में आए, ठीक है। माइनस सिक्सटी फोर जो है इस Radical साइंस के साथ आ, इस थ्री के साथ जुड़ा हुआ है। तो दो, जब भी दो या दो से ज़्यादा नंबर किसी ना किसी तरह आ, आपस में जुड़े हुए होते हैं तो दिखने वाली चीज़ जो है Expression कहलाती है, ठीक है। तो अब ये भी हमारी, सॉरी इसको मिटाते हैं, ये जो है आप, ये भी हमारी Expression है, ठीक है। अब ये Expression है, लेकिन क्योंकि इसमें Radical का साइन इस्तेमाल हुआ है इसलिए इसको Radical Expression कहा गया है, ठीक है। तो I hope समझ में आ गया होगा। ये भी एक Expression है, ये भी Expression है, ये भी Expression है, ये भी Expression है, आ, लेकिन क्योंकि इसमें Radical का साइन हुआ है तो इसे Radical Expression कहा गया है, और इसमें एक्सपोनेंट यानी एक्सपोनेंट की शक्ल में टू को रिप्रेजेंट किया गया है या फिर इस आ, नंबर को रिप्रेजेंट किया गया है, तो इसलिए इसलिए इसको Exponential Expression कहा जाएगा। तो यहाँ से आपको एक और बात सीखने को मिल गई जो कि हमें अभी सीखनी थी, ठीक है। तो अब Exponential Expression के ऊपर भी बात कर लेता हूँ ताकि आप इसे अच्छे से समझ सकें। Exponential जो है वो एक्सपोनेंट से निकला है, तो एक्सपोनेंट किसे कहा जाता है, कोई भी नंबर होता है उसके ऊपर एक छोटा नंबर पावर की सूरत में आप लोग छोटी क्लासेस के अंदर देखते आए हो, तो इसे जो ऊपर पावर होती है ना, इसे बोला जाता है एक्सपोनेंट, ठीक है, और इसे बोला जाता है बेस, ठीक है। तो ये इस तरह से था, आप लोगों को याद हो गया होगा, अगर नहीं भी पता था तो अब आप लोगों को पता चल गया होगा। तो आ, मैं आप लोगों को यहाँ से बताना ये चाहता हूँ कि ये भी एक Expression है, क्योंकि टू जो है थ्री के साथ आ, किसी न किसी तरह मैथमेटिकल फंक्शन के तहत आपस में जुड़ा हुआ है, और आ, क्योंकि इसको एक्सपोनेंट बोला जाता है इसलिए ये Expression जो है वो Exponential Expression कहलाएगी या कहला रही है, ठीक है। तो अभी तक आप लोगों ने क्या सीखा? ये सीखा कि Radical Expression किसे कहा जाता है, यानी होती तो सारी ही Expression है, ठीक है। एक चीज़ आपको मैं बता दूं, जैसे कि two x plus three is equal to seven, ठीक है, मिसाल के तौर पे जहाँ पे इक्वल का साइन आ जाता है ना तो वो Expression नहीं होती, ठीक है, उसे बोला जाता है इक्वेशन, ठीक है। इधर जो है ये Expression कहलाएगी, ठीक है, लेकिन पूरी को पढ़ेंगे तो ये इक्वेशन कहलाएगी, ठीक है। तो मैंने सोचा ये भी बता देता हूँ। वीक बच्चों को मैं यही कहूँगा जिनको math मुश्किल लगता है कि जो चीज़ समझ में आ रही है उसको आप बस सुनना शुरू करो और क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो सॉल्व करना आ जाएगा आपको, ठीक है। तो Radical Expression, क्योंकि इसमें Radical का साइन है इसीलिए इसे Radical Expression कहा गया है, और इसे एक्सपोनेंट इसके अंदर है तो इसलिए इसे Exponential Expression कहा गया है। तो ये चीज़ भी हो गई। अब आपने आ, ये चीज़ देखनी है कि सर Exponential Expression जो है वो कैसी दिखती है, ऐसी दिखती है। ये चीज़ भी आपको सीखनी होगी। जैसे टू की पावर अगर थ्री डिवाइड बाय फाइव है, ठीक है, तो ये कौन सी शक्ल है, Exponential शक्ल है, ठीक है। ये जो वर्ड है ना Exponential Notation, ठीक है, इसका मतलब क्या है, नोटेशन का मतलब होता है फॉर्म, ठीक है, शक्ल। Exponential यानी Exponential Notation का मतलब ये है कि Exponential शक्ल, ठीक है, जैसे ये Exponential शक्ल है, ठीक है। इसी तरह यहाँ पे लिखा हुआ होगा एक और वर्ड, मैं इसको मिटाऊंगा तो आपको समझ में आएगा। Radical Notation, इसका मतलब क्या हो जाएगा, Radical की शक्ल में कोई चीज़ को दिखाना, जैसे ये Radical Notation की शक्ल में है, ठीक है। मैं ऐसा करता हूँ, इसको ऐसे एक दो एग्जाम्पल ले लेता हूँ ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए। आ, जैसे अगर मैं यहाँ पे लिखूँ रूट एक्स और यहाँ पे थ्री, ठीक है, और साथ में एक और लिखूँ तो यहाँ पे लिख दूँ फाइव और यहाँ पे लिख दूँ एक्स की पावर टू, ठीक है। आ, तो अब ये कौन सी शक्ल है दोनों, ये कौन सी नोटेशन है, ये दोनों Radical Notation है, ठीक है। तो ये Radical Notation की एग्जांपल हो गई। इसी तरह Exponential Notation की एग्जांपल्स भी लिख देता हूँ। जैसे x की पावर लिख दूँ टू डिवाइड बाय थ्री, तो ये Exponential फॉर्म या Exponential Notation है। इसी तरह अगर लिख दूँ x की पावर, यहाँ पे लिख देते हैं z की पावर टू डिवाइड बाय सेवन, तो ये कौन सी फॉर्म है, ये Exponential फॉर्म है जिसे Exponential Notation भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप लोगों को समझ में आ गई। तो क्वेश्चन के अंदर तकरीबन सारी चीज़ ही आप लोगों को समझ में आ गई। तो अब क्वेश्चन पढ़ते हैं ताकि आप इसे अच्छे से समझ सको। तो ये आ गया क्वेश्चन नंबर वन, और जो बच्चे वीडियो को यहाँ से देख रहे हैं उनके लिए एक लाइन में ट्रांसलेट कर देता हूँ। इस क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है, इसमें बोला जा रहा है ईच Radical Expression, जितनी भी पार्ट के अंदर Radical Expression है, जैसे कि ये Radical Expression है, इसको बदल देना है आपने Exponential Notation के अंदर, और जितनी भी Exponential Expression है, जैसे कि ये तीन Exponential Expression है, इनको बदल देना है Radical Notation के अंदर। तो आसान लफ्ज़ों में समझ में ये आया कि Radical को एक्सपोनेंट में बदल दो और एक्सपोनेंट को Radical में बदल दो, और साथ में बताया गया do not Simplify, आपने इन्हें Simplify कर नहीं करना, यानी इनको सॉल्व नहीं करना, बस इनकी शक्ल जो है वो चेंज करनी है। तो कैसे चेंज करेंगे? आ, सबसे पहले पार्ट नंबर वन जो है उसे सॉल्व करते हैं। तो सॉल्व करने के लिए यहाँ पे लिख लेते हैं सोल्यूशन, और सोल्यूशन लिखने के बाद यहाँ पे आ जाएगा पार्ट नंबर वन, और ये हमारे पास है अंडर रूट या फिर Radical के अंदर Radicand जो है 64 है और बाहर इंडेक्स जो है वो थ्री है, ठीक है। तो इसको हमने चेंज करने, Radical के अंदर है तो इसको Exponential में चेंज करना है। तो Exponential में चेंज करने के लिए क्या करेंगे, माइनस सिक्सटी फोर वैसे का वैसा रह जाएगा और एक्सपोनेंट में ऊपर पावर होती है तो ब्रैकेट्स डाल देंगे। अब सीखने वाली बात यह है, ये जो इंडेक्स होता है ये हमेशा कहाँ जाता है, ये ऊपर नीचे आता है डिनोमिनेटर की जगह, ठीक है। तो थ्री हमेशा, यानी ये जो इंडेक्स है वो नीचे आता है तो ऊपर यहाँ पे इंडेक्स थ्री है तो ये यहाँ पे आ जाएगा। अब सवाल पैदा होता है ऊपर क्या लिखेंगे, ऊपर हमेशा यहाँ पे जो भी पावर होती है, इस वक्त 64 की है नहीं, तो जब भी पावर नहीं होती उस सूरत में वन लिखते हैं, लेकिन अगर कोई पावर हो तो वो पावर लिख देते हैं, ठीक है। इसी चीज़ को मैं आपको ऐसे भी समझा देता हूँ पावर के साथ ताकि आप लोग समझ जाओ। जैसे अगर यूँ होता 64 की पावर टू होता और इधर थ्री होता, तो आपने चेंज करना होता है इसे Exponential में। तो आप कैसे चेंज करते, माइनस सिक्सटी फोर वैसे का वैसा रहने देते, ठीक है, और फिर ब्रैकेट्स डालते, फिर आ, ये जो इंडेक्स होता है ये हमेशा नीचे आता है तो ये यहाँ पे लिख देते, और फिर ये जो पावर होती है ये हमेशा ऊपर चली जाती है, ठीक है, डिनोमिनेटर यानी नोमिनेटर बन जाती है तो ये यहाँ पे लिख देते। तो इस तरह से आपने चेंज कर दिया इसे किसमें, Exponential Notation के अंदर। तो ये इस तरह से पहला पार्ट आपका हो जाएगा। बाकी परेशान मत होइएगा, एग्जाम्पल नंबर वन जो है उसमें काफ़ी क्वेश्चंस हैं, कुछ इसमें है, तो जब आप ये सारे करेंगे तो आपकी इंशाल्लाह अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगी। तो पार्ट वन हो गया, पार्ट टू की तरफ चलते हैं। तो ये आ गया आपका पार्ट टू। ये कौन सी फॉर्म है इस वक्त, एक Exponential Expression है, इसको Radical में चेंज करना है। तो Radical में चेंज करने के लिए सबसे पहले तो इधर लिख लेते हैं सोल्यूशन, और सोल्यूशन लिखने के बाद क्वेश्चन को लिखूँ तो टू की पावर कितनी है, थ्री डिवाइड बाय फाइव। अब मुझे बदलना है इसको Radical की फॉर्म में। तो Radical की फॉर्म में बदलने के लिए सबसे पहले तो मैं Radical का साइन डालूंगा, उसके बाद यहाँ पे टू है तो यहाँ पे मैं टू ही लिख लूँगा। उसके बाद जो नीचे होता है, पिछले क्वेश्चन में भी बताया था, वो हमेशा इंडेक्स बनता है, तो नीचे पाँच था तो इसको इंडेक्स बना दो, और जो ऊपर होता है नोमिनेटर वाली जगह पे वो हमेशा पावर बनती है, ठीक है। तो ये यहाँ पे ऐसे पावर बन जाएगी, ठीक है। तो ये इस तरह से कन्वर्ट हो जाएगा। तो I hope ये भी समझ में आ गया होगा। इसी तरह आप पार्ट थ्री जो है वो भी यहाँ पे साथ ही साथ कर लेते हैं ताकि आप लोगों को सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आए। तो ये मैंने पार्ट थ्री लिख लिया। इसे भी सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले सोल्यूशन लिखते हैं, तो सोल्यूशन लिख लेंगे, ठीक है। सोल्यूशन लिखने के बाद अब हमें ये कौन सी फॉर्म में, पहले ये देखना होगा ये Exponential फॉर्म में, क्योंकि इसके अंदर एक्सपोनेंट मौजूद है, तो इसको लिखेंगे तो माइनस सेवन और यहाँ पे आ जाएगा वन डिवाइड बाय थ्री।
अब Radical की फॉर्म में इसको चेंज करना है तो यहाँ पे आप ऐसे Radical का साइन डाल दीजिए। उसके बाद जो डिनोमिनेटर होता है वो क्या बन जाता है, इंडेक्स। तो यहाँ पे ये इंडेक्स की जगह थ्री आ जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा माइनस सेवन मौजूद था तो माइनस सेवन, और ये जो ऊपर होता है ये हमेशा पावर बनती है तो सेवन की पावर वन बन जाएगी, लेकिन वन लिखते नहीं है इसलिए इसको ऐसे ही रहने देंगे, ठीक है। तो ये भी हमारा कन्वर्ट हो गया, ठीक है। तीन हो गए, चौथा भी नीचे कर लेते हैं। तो ये लिख लिया मैंने पार्ट नंबर फोर। इस पार्ट नंबर फोर को सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, आ, सबसे पहले यहाँ पे लिखेंगे सोल्यूशन। सोल्यूशन लिखने के बाद पार्ट फोर कौन सी शक्ल में आपको ये पता होना चाहिए, ये Exponential शक्ल में है तो यहाँ पे आ जाएगा y की power minus two divide by three. इसको Radical में चेंज करना है तो Radical में चेंज करने के लिए हम सबसे पहले Radical का साइन डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे y है तो यहाँ पे y लिख लो। उसके बाद नीचे थ्री है तो ये चला जाएगा इंडेक्स की जगह पे, तो थ्री आ गया इधर। ऊपर जो है माइनस टू है, ठीक है, तो ये माइनस टू जो है इधर आ जाएगा, ये आ गया माइनस टू। तो इस तरह से आ, यानी कि ये भी सॉल्व हो गया, आसान सा है, बस अगर चीज़ें जहन में रहें तो आपके। आ, तो पहला क्वेश्चन इस तरह से हमारा सॉल्व हो गया। इसी तरह एग्जाम्पल नंबर वन जो है उसमें भी कुछ क्वेश्चंस हैं वो भी कर लेते हैं ताकि आप लोगों की अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। तो ये आ गई आप लोगों की एग्जाम्पल नंबर वन, और ये भी बिल्कुल पहले क्वेश्चन की तरह ही है। आपके पास जो Radical है उसे Exponential में चेंज कर दो और जो Exponential है उसे Radical में चेंज कर देना है, ठीक है। तो चलिए चेंज करते हैं। सबसे पहले पार्ट नंबर वन ये वाला है तो इसे मैं यहाँ पर जो है लिख लेता हूँ। तो ये मैंने पार्ट वन जो है उसे लिख लिया। लिखने के बाद आ, इसे सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करने के लिए यहाँ पे सोल्यूशन लिख लीजिए आप। सोल्यूशन लिखने के बाद क्वेश्चन को एक बार दोबारा से लिख लीजिए। क्वेश्चन क्या है हमारे पास, Radical के अंदर Radicand जो है माइनस एट है और इसका इंडेक्स जो है वो फाइव है। तो इसे Exponential में बदलेंगे तो क्या करेंगे, माइनस एट वैसे का वैसा और एक्सपोनेंट के लिए ब्रैकेट डाली और यहाँ पे डिनोमिनेटर, ये जो इंडेक्स है ये डिनोमिनेटर बन जाएगा, तो ये फाइव यहाँ पे आ गया और इसकी पावर कुछ नहीं है, वन है, ठीक है, जहाँ कुछ नहीं होता वन होता है तो यहाँ पे आ जाएगा वन। तो इस तरह से आपने इसकी फॉर्म जो है वो चेंज कर दी, ठीक है। इसी तरह पार्ट नंबर टू जो है उसे लिख लेते हैं। तो ये लिख लिया पार्ट नंबर टू, और पार्ट नंबर टू की आ, ये Radical फॉर्म है तो इसे Exponential फॉर्म में चेंज करना है। तो चेंज करने के लिए सबसे पहले लिखा जाएगा सोल्यूशन। सोल्यूशन लिखने के बाद आप इधर लिखेंगे आप क्वेश्चन को, तो क्वेश्चन है एक्स रेज टू फाइव और इधर है इंडेक्स थ्री। तो इसको अगर आप Exponential में बदलेंगे तो x की पावर यानी x डाल लेंगे सबसे पहले, इसके आसपास ब्रैकेट्स। अब जो है आ, ये जो आ, इंडेक्स होता है ये कहाँ जाता है, ये नीचे जाता है, ठीक है। तो ये यहाँ पे आ जाएगा नीचे और ये जो पावर है ये ऊपर चली जाती है तो ये यहाँ पे आ जाएगी पावर। तो इस तरह से आपने इसे भी फॉर्म में चेंज कर लिया, ठीक है। तो ये हमारा पार्ट नंबर थ्री आ गया। आ, ये Exponential फॉर्म में तो इसे Radical में चेंज करना है। तो Radical में चेंज करने के लिए क्या करेंगे, सोल्यूशन लिखा और क्वेश्चन को लिखेंगे थ्री डिवाइड बाय फोर। अब Radical की फॉर्म में चेंज करने के लिए सबसे पहले आपको Radical का साइन डालना होगा, तो Radical का साइन डाल लिया। उसके बाद ये y है यहाँ पर, तो यहाँ पे आप y लिख लेंगे। डिनोमिनेटर जो है वो इंडेक्स बन जाता है, ठीक है, तो फोर जो है इंडेक्स की जगह चला जाएगा और नॉमिनेटर जो है वो पावर बन जाता है अंदर बेस की, तो यहाँ पे ये थ्री जो है वो इधर आ जाएगा। तो इसकी फॉर्म भी इस तरह से चेंज होगी। पार्ट नंबर फोर लिखते हैं, तो ये आ गया पार्ट नंबर फोर। इसे सॉल्व करने के लिए सबसे पहले लिखेंगे सोल्यूशन। सोल्यूशन लिखने के बाद क्वेश्चन को दोबारा से लिखूं तो x की पावर है minus three divide by two. अब ये Exponential Expression है, इसको Radical फॉर्म में चेंज करना है, तो हम सबसे पहले Radical का सिंबल या साइन डाल लेंगे, उसके बाद x था तो x लिख लेंगे, और उसके बाद डिनोमिनेटर में टू है तो टू आ जाएगा इधर, और नोमिनेटर में माइनस थ्री है तो ये बन जाएगा इधर पावर, ठीक है। तो ये आपका आंसर होगा। और इस चीज़ को जैसे कि बताया था आप ऐसे भी लिख सकते हो, कैसे, Radical का साइन x की पावर माइनस थ्री और यहाँ पे टू लिखो तो भी ठीक है, लेकिन यूजली जैसे कि यहाँ पे अगर कुछ ना लिखो तो उसका मतलब भी टू होता है, ठीक है। आप दोबारा से बता रहा हूँ कि अगर यहाँ यानी टू एक ऐसा नंबर है जिसको लिख दो तो फ़र्क नहीं पड़ता और ना लिखो तब भी फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। यानी कि अगर टू हो तो उसको ऐसे भी लिखा जा सकता है, ठीक है, लेकिन यूजली बुक्स के अंदर या हर जगह डायरेक्टली ऐसे लिखा जाता है। तो जब भी ऐसी सिचुएशन आपके पास आए तो आपने ये समझना है कि यहाँ पे टू है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे इसके डिनोमिनेटर में टू था लेकिन यहाँ पे टू लिखा नहीं हुआ, तो it's mean के यहाँ पे टू है, ठीक है। तो आप इसको इस तरह भी लिख सकते हो और ऐसे भी लिख सकते हो। तो चलिए क्वेश्चन नंबर टू की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टू आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसको पढ़ लेते हैं एक बार कि इसमें क्या कहा जा रहा है। इसमें बोला जा रहा है tell whether the following statements are true और फॉल्स। आपने ये बताना है कि ये दी गई स्टेटमेंट्स जो हैं ये ट्रू हैं या फॉल्स हैं, सही हैं या गलत हैं, ठीक है। तो ये आपने बताना है। तो आसान सा है, आप पहले आप पार्ट को देख लेते हैं कि इसमें क्या कहा जा रहा है कि आ, ये इक्वेशन एक दूसरे के इक्वल है या नहीं है, ठीक है। तो इन सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करने का एक आसान सा तरीका ये है कि आप क्या करिए कि इन दोनों को एक ही नोटेशन या एक ही फॉर्म के अंदर चेंज कर लीजिए, ठीक है। या तो इन दोनों को आप Radical की फॉर्म में चेंज कर लीजिए, यानी कि इसको भी Radical की फॉर्म में चेंज कर लीजिए, जब ये भी Radical की फॉर्म में आ जाएगी और ये तो पहले से ही है, तो फिर आपको पता चल जाएगा ये दोनों एक दूसरे के इक्वल हैं या नहीं है, ठीक है। या तो Radical में दोनों को बदल लो, या फिर दूसरा तरीका क्या है कि इसको आप Exponential फॉर्म में बदल लो, ठीक है। तो जब ये भी Exponential फॉर्म में पहले से मौजूद है, इसको भी आप Exponential फॉर्म में बदल लोगे तो आप इजीली देख पाओगे कि ये दोनों एंड जो हैं एक दूसरे के इक्वल हैं या नहीं है, ठीक है। तो I hope समझ गए होंगे आप। तो मैं ऐसे ही करने वाला हूँ, इन दोनों को या तो Exponential में बदलूंगा, ठीक है, या फिर Radical में। ठीक इसी तरह इन दोनों का Exponential में बदलूंगा या फिर Radical में, ठीक है। तो चलिए मैं करके दिखाऊंगा, तो जो बची कुछ चीज़ें हैं जो आपको समझ में नहीं आ रही वो भी आ जाएंगी, ठीक है। आ, तो हमने ट्रू फॉल्स ही बताना है, तो जैसे इस पहले पार्ट को मैं यहाँ पर लिखूँ अगर आ, तो ये क्या है five raise to one divide by five, ठीक है, या फिर इसको यहाँ पे ऐसे लिख लेते हैं वन डिवाइड बाय फाइव, और दूसरी तरफ क्या है Radical फॉर्म में लिखा हुआ है ये अंडर रूट फाइव, ठीक है। अब सबसे पहले आपको एक चीज़ सीखनी है, ठीक है, वो ये कि जब Radical के यहाँ पर कुछ भी नज़र आपको ना आए, ठीक है, तो उसका मतलब ये होता है कि यहाँ पे टू मौजूद है, ठीक है। ये चीज़ आपको अगले आने वाले क्वेश्चंस में भी आ सकती है और एमसीक्यूज़ में भी आ सकती है, ठीक है। आ, तो जब भी आ, यहाँ पर कुछ नहीं होता तो यहाँ पे क्या होता है, टू होता है। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे खाली ए लिखा होता है, ठीक है, और ए लिखा होता है और ये किसके इक्वल हो जाता है, टू ए के इक्वल हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्योंकि वेरिएबल के साथ हमेशा जब कुछ नहीं होता तो क्या होता है, वन होता है। तो ठीक इसी तरह आपने ये समझना है कि Radical के यहाँ कुछ नहीं है तो टू है। तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो और आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, तो दोनों का एक ही मतलब है, ठीक है, लिखने का अंदाज़ मुख्तलिफ है। तो अब आपको ये चीज़ पता चली, ठीक है। बहरहाल मैं क्या करूँगा, इसको यानी कि ये Radical फॉर्म में है, इसको भी Radical की फॉर्म में ही बदल लेता हूँ। जब दोनों Radical की फॉर्म में हो जाएंगे तो ईजीली आप देख सकोगे कि इक्वल है या नहीं है। तो मैं इसको भी Radical की फॉर्म में बदलूँ तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, आ, जैसे फाइव तो लिखा रहेगा ऐसे का ऐसा, ठीक है। उसके बाद ये Radical की फॉर्म में बदलना है तो Radical का साइन आ गया। अब जो है आ, ये जो नीचे डिनोमिनेटर होता है ये कहाँ जाता है, ये इधर आ जाता है, ठीक है। तो ये फाइव जो है इसके यहाँ पे आ जाएगा और ये वन जो है इसके यहाँ पे आ जाएगा। अब वन जो है वो लिखते नहीं है, ठीक है, तो इसको ऐसे ही लिखा रहने देते हैं। तो इस हिस्से को जब आप Radical की शक्ल में बदलोगे तो ऐसा बन जाएगा, ठीक है। आ, और ये तो पहले से ही बना हुआ है। तो अब आप देख सकते हो क्या ये एंड इस एंड के बराबर है, ये दोनों एंड एक दूसरे के इक्वल नहीं है, तो इसलिए क्या हो जाएगा, ये फॉल्स हो जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे आपको रीज़न मैंने बता दिया, तो अब आप इसको मिटा दीजिए यहाँ पे और इधर लिख लीजिए, हम ऐसे क्योंकि समझाना ही तो है, इधर लिख लेते हैं फॉल्स, ठीक है। आ, लेकिन इसको लिखने का तरीका जो होता है वो ऐसे नहीं होता, वो ऐसे होता है, ठीक है। आ, यहाँ पे जब सॉल्व करेंगे आप तो five raise to one divide by five is equal to under root five, ठीक है। यहाँ पे पार्ट नंबर वन कर रहे हैं तो पार्ट नंबर वन लिख लेंगे और इधर लिख देंगे ऐसे फॉल्स, ठीक है। ऐसे करके ऐसे सॉल्व होता है। मैं ऐसा करता हूँ, नीचे लिखता रहता हूँ ऐसे ताकि चलें आप लोगों को पता भी चल जाएगा। तो ये मैंने नीचे जो है यहाँ पर लिख दिया इस तरह, ठीक है। तो अब आप क्या करोगे, इसके बाद सेकंड पार्ट को देखोगे, इसको देखें तो इसमें क्या हो रहा है, आ, या तो इसको Radical की फॉर्म में बदल लो या फिर इसको Exponential के फॉर्म में बदल लो, तो आपको देखने में आसानी हो जाएगी ये दोनों एक दूसरे के इक्वल हैं या नहीं है, ठीक है। तो हम ऐसा करते हैं, इसको भी Radical की फॉर्म में बदल लेते हैं ताकि आप लोगों की प्रैक्टिस अच्छे से हो जाए। तो क्वेश्चन को लिखूँ एक बार, तो क्या है क्वेश्चन, टू की पावर है टू डिवाइड बाय थ्री और इधर है Radical का साइन, अंदर फोर और बाहर जो है वो थ्री है, ठीक है। तो इसको Radical की फॉर्म में बदलेंगे तो टू वैसे का वैसा लिखा रहेगा और ये Radical का साइन आ जाएगा। जो डिनोमिनेटर होता है वो कहाँ आ जाता है, वो Radical के ऊपर यानी बाहर आ जाता है, और जो ऊपर नॉमिनेटर होता है, ठीक है, तो उस वो कहाँ जाता है, वो टू की पावर बन जाएगा, ठीक है। तो ये ऐसे बन जाएगा। तो इस हिस्से को कन्वर्ट करेंगे Radical में तो ये आंसर आ जाएगा। और अब देखिए कि ये इसके इक्वल आता है, तो यहाँ पे फोर था, यहाँ पे थ्री था, ठीक है। आ, तो यस बिल्कुल आता है। कैसे आता है, टू की पावर टू जो है वो, उसका मतलब क्या होता है कि टू को टू टाइम्स मल्टीप्लाई किया जा रहा है, तो टू टू द कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। तो इट्स मीन के आप यहाँ पे क्या लिख सकते हो, आप यहाँ पे लिख सकते हो फोर, यहाँ पे थ्री और यहाँ पे तो पहले से ही लिखा हुआ है। तो आप देख सकते हो कि ये वाला एंड जो है इस एंड के इक्वल है, तो इट्स मीन कि ये सही स्टेटमेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे आप ट्रू लिख देंगे, ठीक है, इसके सामने। तो इसको मिटा देते हैं यहाँ पर, ठीक है। एक्चुअली इनको भी सॉल्व करके नहीं दिखाना आपको, ये मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ कि आपको पता चले कि ट्रू है या फॉल्स है। तो मैं इसको यहाँ पर नीचे लिख देता हूँ। तो ये जो है आ, नीचे मैंने यहाँ पर लिख दिया, आप देख सकते हो आ, ये सेकंड पार्ट था और इसके आगे मैंने ट्रू लिख दिया, ठीक है। तो ठीक इसी तरह आ, जो थर्ड पार्ट है उसकी तरफ चलते हैं। तो थर्ड पार्ट की तरफ चलें तो इधर तो पहले से ही दोनों एक ही यानी कि नोटेशन के अंदर या फॉर्म के अंदर लिखे हुए हैं, ठीक है। तो जैसे इधर भी Radical फॉर्म है, इधर भी Radical फॉर्म है, तो इसमें कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही देख लें कि ये एक दूसरे के इक्वल हैं। आ, बिल्कुल नहीं है। एक दूसरे के इक्वल तब होते जब यहाँ पे भी सेवन होता, यहाँ पे भी सेवन होता। यहाँ पे दूसरी कंडीशन में कब एक दूसरे के इक्वल होते, आ, यहाँ पे भी फोर्टी नाइन होता और यहाँ पे भी फोर्टी नाइन होता, क्योंकि इसको सॉल्व थोड़ी करेंगे, ये पहले से ही एक ही शक्ल के अंदर दोनों एंड मौजूद हैं। तो इट्स मीन ये तो साफ पता चल रहा है कि ये फॉल्स है, ठीक है। तो मैं नीचे भी लिख देता हूँ। तो ये मैंने यहाँ पर आ, नीचे जो है आ, थर्ड पार्ट भी लिख दिया जो कि फॉल्स है। उसके बाद आ, लास्ट फोर्थ पार्ट आ गया। इसको देखें तो आ, ये क्या है, इसको यहाँ पे लिख लेते हैं पहले बड़ा करके ताकि आप लोगों को नज़र आसानी से आए। यहाँ पे x की पावर 27 है और यहाँ पे क्या वर्ड है, सॉरी क्या नंबर है, थ्री, और यहाँ पे x रेज टू थ्री। तो अब इसको कैसे हम ऐसा करते हैं कि इसको जो है वो बदल देते हैं Radical के फॉर्म में और फिर पता चल जाएगा। बजाय इसको भी हमें बदल सकता हूँ Exponential फॉर्म में, लेकिन उसमें थोड़ी ज़्यादा एफर्ट्स करनी पड़ेगी, तो हमेशा कम वक्त जिसमें लगे जिस मेथड में वहाँ पर चलना चाहिए तो ज़्यादा बेहतर रहता है। तो इसको तो हम ऐसे का ऐसे ही लिखा रहने देते हैं, ठीक है। और इसको अगर देखें तो अब ये x आ जाएगा और यहाँ पे यानी कि थ्री है तो थ्री डिवाइड बाय क्या होगा, वन, ठीक है। यानी ये आप लोगों को पिछले चैप्टर में बताया था, जब आ, कोई भी नंबर होता है अगर वो लिखा हुआ है तो इट्स मीन उसके नीचे वन मौजूद है, ठीक है। जब भी उसका यूज़ करना हो तो हम उस वन को इस्तेमाल कर लेते हैं, अदरवाइज़ उसको आ, यानी कि लिखते ही नहीं है, ठीक है। आ, तो यहाँ पे थ्री है तो it's mean इसके नीचे वन है, तो यहाँ पे अगर वन कर दूंगा तो अब आप लोगों को ईजीली समझ में आ जाएगा बात को। आ, तो नीचे डिनोमिनेटर जो है वो इधर आ जाता है, ठीक है, और इधर जो है वो वन नहीं लिखा जाता। अब सवाल पैदा होता है कि सर क्यों नहीं लिखा जाता, तो आप अपनी बुक के पेज नंबर, मैं आपको बुक का पेज ही दिखा देता हूँ यहाँ पर। तो देखिए आ, ये आ गई बुक, ये आपका टॉपिक आ गया 2.3 Radical और रेडिकेंड्स। इसके अंदर अगर आप पहली लाइन में देखें, if n is a positive integer greater than one, n जो है वो पॉजिटिव इंटीजर हो और क्या हो, वन से बड़ा हो, यानी कि यहाँ पे ये जो इंडेक्स है एन, जो x is equal to नज़र आ रहा है, एन जो है वो वन से बड़ा हो तब ही ये काम करना है, ठीक है। और जो मैं आप लोगों को आ, ये बता रहा था कि आ, जब यहाँ कुछ भी नहीं होता टू होता है, तो आप देखिए यहाँ पे Radicand जो है वो ए है और यहाँ पे इंडेक्स टू है, तो आ, इसको क्या लिखा हुआ है, is usually written as under root a, यानी कि यहाँ पे कुछ नहीं लिखा हुआ, फिर भी आप देख सकते हो कि इसको हम ऐसे लिख सकते हैं। तो दोनों चीज़ें ही आपको कंफर्म हो गई, ठीक है। तो इसको हटाते हैं यहाँ से। तो अब हम यहाँ पर ए लिख ही नहीं सकते, तो फिर it's mean ये इससे आगे सॉल्व नहीं होगा। और वैसे भी यहाँ पे वन आ रहा है, अगर वैसे भी टेक्निकली देखें तो यहाँ पे वन आ रहा है और यहाँ पे क्या है, थ्री है, तो it's mean के एक दोनों, ये दोनों एक दूसरे के इक्वल नहीं है, तो इसलिए ये क्या हो जाएगा, ये फॉल्स हो जाएगा। और बाकी एक और तरीका भी, यानी Exponential फॉर्म में भी इसको बदल के दिखा देता हूँ आप लोगों को, आ, क्योंकि कुछ टीचर्स वैसे बताते हैं, तो चलो एक अगर शौक है तो आपको बात समझ में आ जाएगी। एक्स, इसको Exponential फॉर्म में बदलें तो क्या आ जाएगा, एक्स की पावर 27 डिवाइड बाय 3, ठीक है। और उसके बाद जो है फर्दर थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, तो एक्स की पावर कितने आ गए, नाइन, और जबकि यहाँ पे एक्स की पावर कितनी है वो थ्री है। तो आप ऐसे भी देख सकते हो कि ये एक दूसरे के इक्वल नहीं है। तो मैंने हर तरह से आपको बता दिया। तो नीचे लिख देते हैं कि ये फॉल्स है, तो इसको करते हैं ऊपर, और ऊपर करने के बाद इधर लिख देते हैं। तो ये मैंने फोर्थ पार्ट करके इसके आगे फॉल्स लिख दिया। तो आप इस तरह से इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। आ, यहाँ पे सोल्यूशन भी लिखा जाता है तो मैं लिख देता हूँ, ठीक है, और इसको थोड़ा ऊपर उसके साथ जोड़ देता हूँ। तो ये मैंने इसे ऊपर लिख दिया, तो इस तरह से ओवरऑल क्वेश्चन बन जाएगा और I hope कि ये समझ में आ गया होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसे पढ़ लेते हैं कि इसमें क्या कहा जा रहा है। Simplify the following radical expression, कि आपने Simplify करना है इन दर्ज ज़ैल दी गई Radical Expression को। तो पहला वर्ड आपको Simplify का नज़र आया कि Simplify किसे कहा जाता है ये पता होना चाहिए। तो देखिए आसान लफ्ज़ों में आप ये समझिए कि कोई भी क्वेश्चन है उसे आप सॉल्व करते हुए, सॉल्व करने से मुराद क्या, उसमें कैंसलेशन या मुख्तलिफ नंबर्स को काटते हुए आप एक ऐसी जगह पे उस क्वेश्चन को पहुंचा दें, ठीक है, आ, जो कि फर्दर सॉल्व ना हो सके या फर्दर उसमें कोई भी कैंसलेशन ना हो सके। तो बेसिकली आपने उस क्वेश्चन को क्या किया, आपने उस क्वेश्चन को Simplify कर दिया, ठीक है। आ, तो दोबारा से बता रहा हूँ कि जैसे जब मैं क्वेश्चंस करूँगा तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि जैसे ये क्वेश्चन है, इसको मैं सॉल्व करते हुए एक ऐसी जगह पे पहुंचा दूं कि फर्दर सॉल्व ना किया जा सके या सबसे लोएस्ट फॉर्म में ले जाऊं, ठीक है, इसको सॉल्व करते हुए, तो उसे बोला जाता है Simplify करना, ठीक है। तो Simplify का भी एक जनरल Concept मिल गया, क्वेश्चन सॉल्व करूंगा तो ये चीज़ और अच्छे से समझ में आ जाएगी। बाकी Radical Expression का आपको मालूम है, आ, ये सारी Radical Expression है, क्यों? क्योंकि इनके अंदर Radical का साइन मौजूद है, ठीक है। तो क्वेश्चन की ट्रांसलेशन तो समझ में आ गई। अब सवाल ये पैदा होता है कि सर इन्हें Simplify कैसे करेंगे? तो इन्हें Simplify करने के आ, कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं, आसान लफ्ज़ों में बताऊं तो आ, कुछ असूल हैं जिन असूल को अपनाते हुए हम इन्हें Simplify करेंगे। अब पहले हमें वो असूल एक बार देखने होंगे आ, और उसके बाद उन्हीं असूल के ज़रिए हम आ, इन्हें Simplify करेंगे, ठीक है। तो आप अपनी बुक के पिछले पेजेस पे जाएंगे तो आपको एक टॉपिक मिलेगा जो कि क्या होगा, Properties of Radicals, ठीक है, आ, कि Radical की खसूसियात I think Urdu में बोलेंगे। तो Radical की जो भी Radical Expression होती है, इन पांच असूलों को अपनाकर आप उसे Simplify कर सकते हो। अब इन पांच असूलों के अंदर आ, या फाइव प्रॉपर्टीज़ के अंदर क्या कहा गया है वो देख लेते हैं। जैसे कि नंबर वन ये है, तो इसे मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ ताकि आप लोग इसे देखकर समझ सको। आ, तो नंबर वन थी, यहाँ पे है ए बी, ठीक है, और इधर है हमारे पास एन और इक्वल आ जाएगा ए, यहाँ पे भी एन और यहाँ पे आ जाएगा बी और यहाँ पर भी एन, ठीक है। तो इसको ऊपर करते हैं। अब इसके अंदर क्या बताया गया है, इस प्रॉपर्टी के अंदर आप लोगों को ये बताया गया है कि आ, अगर कहीं पे क्वेश्चन के अंदर इस तरह की सिचुएशन आ जाए तो आप उसको Simplify करने के लिए अपने हिसाब से ऐसे भी चेंज कर सकते हो, ठीक है। या फिर दूसरे लफ्ज़ों में अगर क्वेश्चन के अंदर कहीं इस तरह से कोई चीज़ आ जाए तो क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप उसको ऐसे भी लिख सकते हो। क्यों लिख सकते हो? क्योंकि ये दोनों एंड एक दूसरे के इक्वल हैं। अब कैसे पता चला ये दोनों एंड एक दूसरे के इक्वल हैं? इसको अगर इनमें से कोई सा भी एंड सॉल्व करेंगे तो दूसरा जवाब आ जाएगा, ठीक है। तो जैसे मैं इस एंड को अगर सॉल्व करूँगा तो ये आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब अब मुझे ये प्रूफ करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये रूल्स हैं मैथमेटिशियंस के, तो आप लोगों को पहले से ये बता दिया बुक वालों ने कि ये इक्वल होते हैं, ठीक है। तो आप इसका इस्तेमाल करिए, ना कि इसे सॉल्व करके देखिए, ठीक है। तो आपने बस ये चीज़ सीखनी है कि कहीं पे अगर लिखा हो ए बी अंदर Radical के और यहाँ पे इंडेक्स एन हो तो आप उसको अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग काटने के लिए या कैंसिल करने के लिए ऐसे लिख लोगे, ए को अलग कर लो और बी को जो है अलग कर लो, और इनके इंडेक्स एन थे तो उसको ऐसे ऊपर रहने देंगे, ठीक है। तो I hope समझ में आ गया। कहीं भी ऐसी कंडीशन है तो इस तरह से आप लिख लीजिएगा। बाकी आ, ये प्रॉपर्टीज़ जो हैं जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तब इनका इस्तेमाल होगा, आपको पता भी नहीं चलेगा का, यानी जो भी 2.4 एक्सरसाइज है, अभी 2.3 का जो क्वेश्चन Simplify करने का है वो जितने भी बच्चे करते हैं इन प्रॉपर्टीज़ को इस्तेमाल करते हुए करते हैं, लेकिन उन्हें पता ही नहीं होता कि हमने इन प्रॉपर्टीज़ को इस्तेमाल किया है, ठीक है। तो आपको बताने का मकसद ये है कि आपको पता हो कि आप जो भी क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं इन पांच प्रॉपर्टीज़ को सामने रखते हुए सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। तो एक बार आप लोगों को इन चीज़ों का पता होना ज़रूरी है ताकि math को अच्छे से समझ सको आप। ठीक इसी तरह पहली के बाद दूसरी की बात कर लेते हैं। तो दूसरी की बात करें तो दूसरी में क्या कहा जा रहा है, दूसरी में आप लोगों को ये बोला जा रहा है कि कहीं भी Radical में अगर फ्रैक्शन हो, जैसे ए डिवाइड बाय बी है और उसका एक इंडेक्स हो, तो उसको आप मल्टीप्लाई में जैसे अलग अलग किया था तो यहाँ पे भी आप फ्रैक्शन में अलग अलग कर लोगे। ए को अलग कर लो क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए और बी को आप अलग कर लो और जो है इंडेक्स एन था तो दोनों जगह एन लिख दो। तो आप इस चीज़ को ऐसे भी लिख सकते हो, ये चीज़ आपको बताई गई है, ठीक है। तो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो इन चीज़ों का आप इस्तेमाल करेंगे तो आप लोगों को पता चलेगा, ठीक है। यहाँ पे आप सिर्फ सुन लीजिए, देख लीजिए कि ये चीज़ें इस तरह से होती हैं। इसके बाद थर्ड प्रॉपर्टी की तरफ चलते हैं। थर्ड की तरफ चलें तो थर्ड कौन सी है, ये वाली। आ, तो इसको अगर मैं लिखूँ यहाँ पर आ, तो पहले एक बड़ा सारा Radical है, उसका इंडेक्स एन है, फिर उसके अंदर एक छोटा Radical है, उसका जो है Radicand ए है और यहाँ पे इंडेक्स एम है, और ये इक्वल है हमारे पास एन एम और Radicand ए के साथ। तो इसमें भी क्या चीज़ पता चली कि आ, इस एंड को आप ऐसे लिख सकते हो, अगर कहीं पे ऐसे लिखा हुआ है तो आप उसको ऐसे लिख सकते हो, ठीक है। तो इसको तो हम प्रूफ करके भी देख सकते हैं, ठीक है, कैसे आ, जैसे अगर दोनों को अगर तो ये दोनों एंड एक दूसरे के इक्वल हैं, ठीक है, तो एक्सपोनेंशियल फॉर्म में भी एक दूसरे के इक्वल ही आने चाहिए, ठीक है। तो अगर मैं इनको एक्सपोनेंशियल फॉर्म में बदलूंगा तो तब भी इक्वल आ जाएंगे। जैसे अगर आ, यानी कि इस हिस्से को पहले मैं सॉल्व करूं तो आ, कैसे लिखूंगा मैं, इसको ऐसे रहने देता हूं, ठीक है, और यहाँ पे m लिख लेता हूँ और इधर आ जाएगा हमारा वन डिवाइड बाय एन, ठीक है, क्योंकि ये डिनोमिनेटर की जगह जाता है। इसके बाद फर्दर इसको आगे सॉल्व करूँगा तो कैसे हो जाएगा, अब ए, ठीक है, अब मैं इसको भी Radical की फॉर्म में करूं तो यहाँ पे हमारे पास वन डिवाइड बाय एन पहले से मौजूद है, ठीक है। अब एक और आप यानी कि इस तरह ब्रैकेट्स डाल लीजिए और यहाँ पे आ जाएगा वन डिवाइड बाय एम, ठीक है। तो अब ये दूसरा Radical था वो भी हमारा ख़त्म हो गया। इसको फर्दर आगे चलेंगे तो अब देखिए ए, अब ये one divide by N multiply one divide by M किसके इक्वल हो जाएगा, one divide by N M, ठीक है। तो ये चीज़ें तो आपने छोटी क्लासेस में पढ़ी होंगी। तो यहाँ पे अब मैं इस चीज़ को ऐसे भी लिख सकता हूँ one divide by N M, ठीक है। तो इसका, इसको हम एक्सपोनेंशियल में ऐसे चेंज करेंगे, तो इसको भी चेंज करें तो यही जवाब आना चाहिए। तो इसको भी चेंज करके देख लेते हैं। तो इसको चेंज करूँ तो ए की पावर ऐसे एक्सपोनेंशियल में जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा one divide by N M. तो अब आप देख सकते हो कि ये, ठीक है, यहाँ पे ब्रैकेट्स डाल दो या ना डालो, यानी अंडरस्टैंडिंग वाली बात है ये। तो यहाँ पे भी आ, यही आंसर आया, यहाँ पे भी यही आंसर आया, तो it's mean कि ये दोनों एंड एक दूसरे के इक्वल है, ये चीज़ साबित हो गई। तो क्वेश्चन के अंदर अगर कुछ ऐसा हो तो आप ऐसे भी लिख दीजिएगा।
ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि इतने कॉम्प्लिकेटेड सर जी ये इतनी सारी चीज़ें समझ में नहीं आ रही। आपकी इन एक्सरसाइजेज़ के अंदर आज सिर्फ इन दो प्रॉपर्टीज़ का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल होगा, ठीक है। ये बाकी तीन तो बस आप लोग देख लीजिए, शायद कहीं पे कोई सवाल आ जाए, लेकिन पहले दो के तहत ही आपकी एक्सरसाइजेज सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। इसी तरह फोर्थ को भी देख लेते हैं। फोर्थ को देखें तो आ, ये वाला एंड जो है इस एंड के इक्वल है, तो आप आ, इसकी जगह जो है आप ये लिख सकते हो और इसकी जगह जो है आप ये लिख सकते हो। इसको भी Exponential में चेंज करके देख लेते हैं ये बराबर कैसे होंगे। आ, तो जैसे ए की पावर है m, ठीक है, आ, या इसी कलर से कर लेते हैं, और यहाँ पे आ जाएगा वन डिवाइड बाय एन, और इधर भी करेंगे तो ए की पावर कितनी आ जाएगी वन डिवाइड बाय एन, और यहाँ पे आ जाएगा m, ठीक है। तो इससे आगे कैसे होगा, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ ए की पावर m और यहाँ पे n लिखा हुआ है ना, तो ये यानी मैंने आपको बताया था जहाँ कुछ नहीं होता वहाँ क्या होता है, नीचे वन होता है, ठीक है। ज़रूरत के अकॉर्डिंग हम इन चीज़ों को सामने रखते हुए क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो नॉमिनेटर जो है ऊपर वाले के साथ मल्टीप्लाई होगा, नीचे वाला नंबर जो है वो नीचे वाले के साथ मल्टीप्लाई होता है। तो इसलिए मैं यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ, मैं यहाँ पे ये लिख सकता हूँ कि आ, मैं इसको ए की power m divide by n, ठीक है, तो ये ऐसे लिख लो। तो इसको भी मैं ऐसे लिख सकता हूँ, ये ऊपर वाला ऊपर वाले के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, ए की power m divide by n। तो आप देख सकते हो कि ये दोनों एक दूसरे के इक्वल आ गए। तो फोर्थ प्रॉपर्टी भी हो गई। इसके बाद लास्ट फिफ्थ रह गई, ये भी आसान सी है। इसको देखें तो इसमें क्या कहा जा रहा है, इसमें कहा जा रहा है कि ये अगर कहीं पे ऐसे कुछ लिखा हुआ हो, ठीक है, कि यहाँ पे भी इसकी पावर एन हो और यहाँ पे भी एन हो, तो वो खाली एक इक्वल ही आ जाता है। ये दोनों एक दूसरे से कैंसिल हो जाती हैं। कैसे कैंसिल होती हैं, जैसे इसको Radical सॉरी Exponential फॉर्म में लिखूंगा तो यहाँ पे आ जाएगा ए की पावर एन, ठीक है, और यहाँ पे आ जाएगा वन डिवाइड बाय एन, और यहाँ पे तो ए ही है। तो अब आप देखिए ए की पावर एन एन से कैंसिल हो गया तो पीछे वन बच जाएगा, वन लिखते नहीं है तो a is equal to a आ गया, ठीक है। तो बस एक बार आप लोगों ने देख लिया, बाकी अब क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो आप लोगों को और अच्छे से समझ में आ जाएगा कि इन प्रॉपर्टीज़ को कैसे इस्तेमाल किया मैंने। तो क्वेश्चन नंबर थ्री आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। तो चलिए इन Radical Expression को जो है वन बाय वन हम Simplify करते हैं। तो Simplify करने के लिए मुझे क्या करना होगा, सबसे पहले तो हम यह पार्ट वन क्वेश्चन के तौर पर लिख लेते हैं। तो ये मैंने पार्ट वन लिख लिया। अब इसे Simplify करने के लिए आपका पहला स्टेप तो ये होगा कि आप यहाँ पर लिखेंगे Solution। Solution लिखने के बाद आप क्या करेंगे, एक बार क्वेश्चन को दोबारा से लिखेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव और बाहर इसका इंडेक्स थ्री है तो थ्री लिख देंगे। अब इस क्वेश्चन को अगर Exponential में बदलने के बाद Simplify करेंगे तो आसानी के साथ सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए हम ऐसे ही इन क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। तो पहले स्टेप में क्या करूँगा कि इसको Exponential फॉर्म में बदल लेता हूँ ताकि कैंसिलेशन के अंदर मुझे आसानी हो। तो Exponential में बदलने से फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्वेश्चन वैसा ही रहता है, बस शक्ल बदल जाती है, सीख चुके होंगे आप लोग। तो Exponential फॉर्म में बदलेंगे तो माइनस वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव तो वैसे का वैसा रहेगा और इसका एक्सपोनेंट जो है कितना हो जाएगा, वन डिवाइड बाय थ्री हो जाएगा, ठीक है।
अब इसके बाद हम इसको क्या मज़ीद Simplify कर सकते हैं? तो यस, मज़ीद Simplify कर सकते हैं। क्यों? आ, क्योंकि वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव को फाइव की पावर में बदलने के बाद हम इसके साथ कैंसिल कर सकते हैं। तो उसको कैसे करना होगा, हर क्वेश्चन में आप ऐसे ही करेंगे, don't worry, कि जैसे जो भी नंबर होगा आप उसको उसकी फैक्टर्स बना लोगे। जैसे 125 है तो इसके फैक्टर्स बनाएंगे, छोटी क्लासेस में आपको याद होगा। तो आप कैसे बनाते थे, टेबल के साथ इसको डिवाइड करते जाते थे। तो जैसे ये फाइव पे डिवाइड होता है तो फाइव टू the ten, दो आगे इधर तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। इसी तरह फर्दर फाइव पे जा सकता है ये, तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और यहाँ पे फाइव वन ज़ा फाइव। तो इस तरह से क्या पता चला हमें, ये पता चला कि फाइव को अगर हम तीन दफ़ा मल्टीप्लाई करवाएंगे तो हमारे पास जो है वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव आंसर आ जाएगा। तो इसलिए क्योंकि ये दोनों एंड एक दूसरे के इक्वल हैं तो हम वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव की जगह हम फाइव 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 भी लिख सकते हैं, क्योंकि इससे इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए लिखते हैं इसको, इस चीज़ को, इसको मिटा दीजिए या साइड में रफ लिख लेने के बाद ये चीज़ कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आप लिख लीजिए, क्योंकि माइनस का वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव है तो माइनस फाइव मल्टीप्लाई बाय तमाम नंबर माइनस के हो जाएंगे, multiply by minus five multiply by minus five, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे क्या आ जाएगा, इसकी पावर वन डिवाइड बाय थ्री है तो वन डिवाइड बाय थ्री लिख लीजिए। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद हम इसको Exponential फॉर्म में तब्दील कर लेंगे। तो वीक बच्चों के लिए बता देता हूँ Exponential फॉर्म किसे कहा जाता है। जैसे अगर कहीं पे टू मल्टीप्लाई बाय टू लिखा हुआ है, ठीक है, तो आप इसको ऐसे भी तो लिख सकते हो टू की पावर टू, ठीक है। तो इसे बोलते हैं Exponential फॉर्म, जिसमें पावर ऊपर लिखी होती है। तो क्योंकि इससे फ़र्क नहीं पड़ेगा, टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तब भी फोर होगा, और इसका मतलब भी यही होता है टू को टू टाइम्स मल्टीप्लाई करो तो फोर आएगा, ठीक है। तो इसी तरह एक लास्ट एग्जांपल थोड़े ज़्यादा नंबर्स लिखने के बाद समझा देता हूँ Exponential फॉर्म वाली। जैसे three multiply by three multiply by three multiply by three है तो फोर टाइम्स थ्री मल्टीप्लाई हो रहा है, तो आप क्या लिख सकते हो इसको आसान यानी शॉर्टेस्ट फॉर्म में लिखने के लिए Exponential फॉर्म होती है, तो थ्री की पावर फोर कर दोगे तो आपकी वही बात है जो यहाँ है, ठीक है। तो इस तरह से ये चीज़ भी उम्मीद करता हूँ पता होगी पहले से ही। तो अब मैं इसको Exponential फॉर्म में लिख देता हूँ ताकि पावर पावर से कट सके। तो यहाँ पे लिख दूंगा माइनस फाइव, ठीक है, और इसकी पावर कितनी आ जाएगी, हाँ, तीन दफ़ा माइनस फाइव तो तीन आ जाएगी, ठीक है। और आ, साथ में क्या आ जाएगा, साथ में आ, यहाँ पे ब्रैकेट डाल लेते हैं, आ, यहाँ पे आ जाएगा वन डिवाइड बाय थ्री, ये हमारा साथ साथ ऊपर से चल रहा है, ठीक है। तो अब three multiply one divide by three होता है, तो इसको कैसे ये एक दूसरे से कैंसिल हो जाता है। क्यों कैंसिल होता है, क्योंकि ये ऊपर वाला ऊपर वाले से मल्टीप्लाई होगा तो थ्री डिवाइड बाय थ्री और ये पीछे वन आ जाएगा, ठीक है। तो हर चीज़ बताने की कोशिश तो होती है। तो माइनस फाइव और यहाँ पे आप लिख सकते हो Three multiply one divide by three और ये एक दूसरे से कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो आप यानी कि एक स्टेप ज़्यादा हो जाएगा, बस मैंने आपको बता दिया। तो आप इसके बाद जो है आ, आप यहाँ पे ऐसे कर दीजिए, ये इससे कैंसिल हो गया, पीछे बच गया ओनली फाइव, ठीक है। तो ये ही हमारा आंसर होगा। क्यों? क्योंकि मज़ीद इसको यानी कि इसको Simplify करते हुए हम फाइव ले माइनस फाइव लेके आए और माइनस फाइव को फर्दर आप क्या करोगे, कुछ भी नहीं कर सकते। तो ये इसकी लोएस्ट फॉर्म है, इसलिए हमने क्वेश्चन को यहाँ पे रोक दिया और आंसर लिख दिया। तो इस तरह से पहला पार्ट जो आपका Simplify हो गया। फर्दर आगे चलेंगे तो आपको और चीज़ें अच्छे से समझ में आएंगी। तो पार्ट नंबर टू लिखते हैं। तो तो पार्ट नंबर टू आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसे भी Simplify करते हैं। Simplify करने के लिए इधर लिखा जाएगा सबसे पहले Solution, और Solution लिखने के बाद इधर क्वेश्चन को एक बार दोबारा से लिख लेते हैं। तो इधर आ जाएगा अंडर रूट थर्टी टू और यहाँ पे इंडेक्स इसका फोर आ जाएगा, ठीक है। तो इसको भी Simplify करने के लिए सबसे पहले जो है आ, Exponential फॉर्म में बदल लेते हैं। तो Exponential फॉर्म में बदलें तो थर्टी टू वैसे का वैसा रहेगा और यहाँ पे आ जाएगा वन डिवाइड बाय फोर। इसके बाद हम क्या करेंगे Simplify करने के लिए थर्टी टू के फैक्टर्स मालूम कर लेते हैं, ठीक है। तो फैक्टर्स मालूम करना आपको आता है, प्राइम फैक्टराइजेशन थर्टी टू। तो अब ये टू पे डिवाइड हो सकता है, तो यहाँ पे टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व और यहाँ पे आ जाएगा टू एट द सिक्सटीन और यहाँ पे टू फोर ज़ा एट और फिर two two the four and then two one two, ठीक है। एक और सवाल पैदा होता है कि सर किस टेबल पे आ, यहाँ पर आ, किस टेबल से आप फैक्टर्स बनाएं, इस बारे में क्या कहेंगे। तो आ, किसी भी नंबर के साथ आप इसके फैक्टर्स बना सकते हो, लेकिन या जहन में ये रखिएगा कि ये जो फोर है इस फोर को किसी तरह हमने रिमूव करना है, ठीक है। तो इसको जहन में रखते हुए फैक्टर्स बनाते हैं, ठीक है। तो अब टू की पावर कितनी है, फाइव, तो मैं थर्टी टू की जगह जो है यहाँ पर क्या लिख सकता हूँ, two multiply by two multiply by two multiply by two, ठीक है, चार हो गए, और मल्टीप्लाई बाय टू और यहाँ पे आ गया वन डिवाइड बाय फोर, इसका एक्सपोनेंट चल रहा है तो वो लिख दिया। अब टू को Exponential फॉर्म में लिखेंगे शॉर्टेस्ट फॉर्म में, तो टू की पावर फाइव आप ऐसे भी लिख सकते हो और इसके बाद यहाँ पे लिख सकते हो वन डिवाइड बाय फोर, ठीक है। अब अगर हम ऐसे लिखें तो अब क्या बन रहा है हमारे पास, हमारे पास सिचुएशन बन रही है two five multiply one divide by four. अब फोर जो है फाइव को कैंसिल नहीं करता, तो अब ऐसे में कैसे इस सिचुएशन को हैंडल करेंगे। तो हम अब यहाँ पर शायद जो बच्चे कुरान हिफ्ज़ करके डायरेक्ट नाइन्थ क्लास में आते हैं तो उनके लिए मैं सब चीज़ें भी बता रहा होता हूँ कि हम अपनी मर्ज़ी से इसको पावर में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे अभी तो यहाँ पे चार है ना, तो हम चार को सामने रखते हुए इसकी पावर बनाएंगे। जैसे टू की पावर फोर बनाऊंगा तो फिर क्या हो जाएगा, in the end one divide by four से ये कैंसिल होकर Simplify हो जाएगा, ठीक है। लेकिन आप लोगों को नई बात यहाँ पर ये सीखने को मिलेगी, अगर नहीं मालूम, कि हम इसको अपनी मर्ज़ी से पावर में कन्वर्ट कर सकते हैं। मैं इसको ऐसे भी कर सकता हूँ, टू की पावर टू, तो ये दो लिख लिया, ठीक है। उसके बाद ये तीन बच गया तो यहाँ पे कर दूंगा टू की पावर थ्री, ठीक है।
आ, ऐसा किस असूल के तहत कर सकते हैं? आ, क्योंकि आप लोगों ने पिछली क्लासेस में पढ़ा होगा बेस एक जैसी हो तो पावर क्या हो जाती है, ऐड हो जाती हैं, ठीक है। तो जब इनकी पावर ऐड हो जाएंगी, ठीक है, जैसे अगर मैं इसको ही करूँ पावर ऐड हो जाएंगे तो टू प्लस थ्री, तो इन दी एंड टू की पावर फाइव ही आ जाएगा, ठीक है। तो अब छोटी क्लासेस की चीज़ें हैं, आप लोगों को आती है तो अच्छी बात है, नहीं भी आती तो परेशान मत होइए, मैं आपको बता रहा हूँ साथ साथ। तो आप बस ये बात जहन में रखिएगा, हम इसको अपनी मर्ज़ी से अपनी सिचुएशन के अकॉर्डिंग हम इसे जैसे ऐसे भी लिख सकते हैं, टू की पावर टू, फिर इधर अलग अलग कर लेते हैं टू की पावर टू और फिर पीछे एक बच जाएगा, तो हम ऐसे भी इसको लिख सकते हैं, ठीक है। तो जो सिचुएशन आपको हो क्वेश्चन में सॉल्व करने के लिए वैसे आप पावर्स में नंबर्स को कन्वर्ट कर लीजिएगा, उससे फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो जैसे मुझे फोर रिमूव करना है तो मैं ऐसे करता हूँ, फोर टू को एक साथ कर लेता हूँ और एक को अलग रहने देता हूँ ताकि फोर फोर से कैंसिल हो जाए। जैसे मैं इधर कर लूँ अगर टू की पावर फोर, ठीक है, तो पीछे एक टू बच जाएगा, तो इसको हम वैसे का वैसा लिख लेते हैं, ठीक है, और यहाँ पे आ जाएगा one divide by four. I hope समझ में आ रहा होगा, एक लिखते नहीं है, ये चीज़ भी आप लोगों को पता होगा, जहाँ पे कोई नंबर हो ऊपर कुछ भी ना हो तो एक ज़रूर होता है, ठीक है। आ, अब ये यानी कि ऐसे कर लिया, अब ऐसे क्यों किया, ताकि अब मैं ये देखिए काट सकता हूँ, वन डिवाइड बाय फोर इसके साथ भी है और वन डिवाइड बाय फोर इसके साथ भी है, ठीक है, तो दोनों की पावर है ना ये, तो अब मैं इसको अलग अलग कर सकता हूँ, टू मल्टीप्लाई वन डिवाइड यानी कि फोर, ठीक है, और मल्टीप्लाई टू डिवाइड टू की power one divide by four, या इसको ऐसे था one multiply one divide by four, इसका आंसर वन डिवाइड बाय फोर ही आ जाएगा, तो इसलिए मैं इसको सिंपल वन डिवाइड बाय फोर भी लिख सकता हूँ, ठीक है। तो मुझे नहीं लगता इसमें परेशान होने की ज़रूरत है। हमने इस चार को सामने रखते हुए इन चारों को अलग कर लिया और इसको अलग कर लिया। ऐसा क्यों किया? क्योंकि जब भी आप बेस एक जैसी होती हैं, ठीक है, तो पावर्स क्या होती हैं, ऐड हो जाती हैं। जब ये ऐड होगा तो फोर प्लस वन बन जाएगा और ये फोर की पावर फाइव ही बन जाएगी और इन दी एंड यही आंसर हमारा पास आ जाएगा, ठीक है। तो दोबारा से बता दिया मैंने। बहरहाल आगे चलते हैं, तो आगे चलें, इसको साथ में मिटा लेते हैं क्योंकि ये रफ़ अमल है, ठीक है। और इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो अब ये हो जाएगा फोर फोर से कैंसिल, पीछे बच जाएगा टू, और साथ में ये जो है, अब दूसरी बात कि आप आंसर जो है Radical की फॉर्म में अगर कोई चीज़ लिखी जा सकती है तो Radical की फॉर्म में लिख के आंसर लिखिएगा, ठीक है, क्योंकि आपके आंसर्स जो हैं वो Radical की फॉर्म में है, ठीक है। ये बात आप अपने जहन में रखिएगा। जैसे क्वेश्चन Radical की फॉर्म में है तो हमें Simplify करने के बाद इन दी एंड अगर कोई नंबर Radical की फॉर्म में यानी कोई वैल्यू बच जाती है तो उसे आप Radical की फॉर्म में रिप्रेजेंट करोगे। जैसे ही ये बच गई पीछे तो इसको Radical की फॉर्म में लिख दो। Radical की फॉर्म में लिखने के लिए Radical का साइन डाला जाता है, तो ये टू अंदर आ जाएगा और जो डिनोमिनेटर होता है ये ऊपर आ जाता है, तो ये यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से इस हिस्से को आपने इसमें कन्वर्ट कर लिया और यहाँ पे ये कट कटा के पीछे टू बच गया था, तो यही आपका आंसर होगा। अभी भी बोल रहा हूँ कि कोई चीज़ अगर समझ में नहीं आई तो परेशान मत होइएगा, चीज़ों को इसी तरह देखते जाइए, कोई चीज़ किसी में समझ में आ जाएगी, कोई चीज़ किसी में समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो गया सॉल्व। अगले की तरफ चलते हैं। तो पार्ट नंबर थ्री जो है वो आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है, इसे भी सॉल्व करते हैं। तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो सोल्यूशन लिखा जाएगा। सोल्यूशन लिखने के बाद एक बार क्वेश्चन को दोबारा से लिखें तो आ, इधर आ जाएगा हमारे पास three divide by thirty two, index of radical जो है वो फाइव आ जाएगा। अब जो है जैसे कि बता देता हूँ, पिछली प्रॉपर्टीज़ जैसे आपने पढ़ी थी जिसके तहत ही क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं, तो वो ये चीज़ आप देख सकते हो कि प्रॉपर्टी में आपने पढ़ा था कि जब भी ऊपर नीचे फ्रैक्शन के Radical हो तो उसको आप अलग अलग करके भी लिख सकते हो, ठीक है। आ, लेकिन मैं एक्सपोनेंशियल फॉर्म में क्योंकि सॉल्व कर रहा हूँ तो वहाँ पे भी ये प्रॉपर्टी तो इस्तेमाल हो रही है, लेकिन आप लोगों को पता नहीं चल रहा, ठीक है। तो अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको एक्सपोनेंशियल फॉर्म में तब्दील कर देते हैं। एक्सपोनेंशियल फॉर्म में तब्दील करें तो इधर आ जाएगा हमारे पास थ्री डिवाइड बाय थर्टी टू वैसे का वैसा, और एक्सपोनेंट आ जाएगा इधर वन डिवाइड बाय फाइव, और इधर इक्वल का साइन हम डाल देंगे। अब इसके बाद हम क्या करते हैं, इसके बाद हम आ, यानी प्राइम फैक्टर्स बनाते हैं। थ्री के तो फर्दर इससे ज़्यादा नहीं बन सकते, थर्टी टू के बन सकते हैं। तो थर्टी टू के पीछे भी पिछले क्वेश्चन में भी बनाए थे, लेकिन दोबारा बना देता हूँ। टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू एट the sixteen, two four ज़ा एट, टू टू the four, to one ज़ा टू। तो वन टू थ्री फोर फाइव, तो टू को फाइव टाइम्स मल्टीप्लाई करवाएंगे तो हमारे पास थर्टी टू आ जाएगा। तो चलिए फाइव टाइम्स लिख देते हैं यहाँ पर। तो इधर जो है डायरेक्टली भी कर सकते हैं, लेकिन चलो एक स्टेप डाल देते हैं, उससे क्या होगा, वीक बच्चों को आसानी हो जाएगी। Two multiply by two multiply by two multiply by two multiply by two, ठीक है। तो ये तीन दो पाँच, पाँच दफ़ा हो गया। और पावर इनकी चल रही है वन डिवाइड बाय फाइव, तो यहाँ पे आ गया वन डिवाइड बाय फाइव। अब जैसे पिछले क्वेश्चन में हमें चार यहाँ पे था तो हमने चार के हिसाब से पावर बनाई थी कैंसिल करने के लिए, लेकिन इधर फाइव ही मौजूद है, तो इसलिए हम इस इन सारों की ही पावर फाइव बना लेते हैं ताकि फाइव फाइव के साथ मिलकर कैंसिल हो जाए, ठीक है। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, उसके लिए अब जैसे वन डिवाइड बाय फाइव इसकी पावर भी है ब्रैकेट के अंदर और नीचे वाले की भी पावर भी है, ठीक है। तो हम इन्हें अलग अलग कर लेते हैं ताकि कैंसिल कर सकें। तो ये वही प्रॉपर्टी है जो ऊपर बताई थी, जैसे थ्री को अलग कर लिया था हमने, थर्टी टू को अलग कर लिया था, तो इसी तरह पावर अब इनकी अलग अलग कर रहे हैं, तो उसी प्रॉपर्टी को इस्तेमाल करते हुए तो इधर आ जाएगा थ्री, इसकी पावर आ जाएगा, आज जहाँ कुछ नहीं होता वन होता है, तो one multiply one divide by five, लेकिन आ, इसको डायरेक्टली लिख लिया जाता है क्योंकि वन वन दा वन ही होता है, तो इसलिए वन डिवाइड बाय थ्री ही इसका आंसर आता है हमेशा। तो जब भी ऊपर कुछ ना हो तो आप डायरेक्टली समझ लीजिएगा, सॉरी वन डिवाइड बाय फाइव था तो वन डिवाइड बाय फाइव आ जाएगा। इसके बाद ऊपर के साथ पावर लिख दी, नीचे के साथ भी लिख देते हैं। नीचे के साथ लिखें तो टू की पावर फाइव, ठीक है, और ये ब्रैकेट डाल देते हैं। चलो ब्रैकेट ना भी डालो तो चल जाता है काम, ठीक है, लेकिन चलो डाल देते हैं उसूलन।
आ, तो टू यहाँ पे भी डाल देते हैं फिर टू की पावर फाइव, ठीक है, और मल्टीप्लाई, और ये वाली वन डिवाइड बाय फाइव इसके साथ लिख देंगे। अब जो है देखिए ये इससे फाइव वन ज़ा फाइव कैंसिल हो जाएगा, तो ओवर पीछे हमारे पास क्या बच जाएगा, थ्री की power one divide by five divide by two, ठीक है, टू की पावर वन, वन लिखते नहीं है तो ये ऐसे आ जाएगा, ठीक है। लेकिन मैंने आपको क्या बताया था, मैंने आपको ये बताया था कि जब भी कोई जब भी आंसर आपने लिखना है तो उसमें Radical जो भी चीज़ बच जाए इस तरह पावर के साथ, तो उसको पावर के साथ नहीं लिखना आपने, आपने उसको Radical की फॉर्म में शो करके दिखाना है, क्योंकि आपके आंसर जो है Radical की फॉर्म में है, तो कहीं ऐसा ना हो कि वैसे एक्चुअली फ़र्क नहीं है, ऐसे भी लिख सकते हो आप, लेकिन बेहतर यह है कि हम वैसे ही आंसर कर देते हैं जैसे कि बुक के अंदर है। तो आ, ये पीछे बच गया एक्सपोनेंट के साथ, तो इसको Radical की शक्ल में बदल देते हैं। तो Radical की मैं बदलूँ तो थ्री यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ Radical का साइन आ जाएगा, और डिनोमिनेटर इधर आता है तो वो इधर लिख देंगे, और नीचे ओनली टू बचा तो टू लिख देंगे, ठीक है। तो अब ये आपका आंसर हो गया, क्योंकि इससे ज़्यादा ये ना ऊपर वाला हिस्सा सॉल्व हो सकता है ना नीचे वाला हिस्सा सॉल्व हो सकता है, तो ये सिंपलेस्ट फॉर्म का आंसर है, ठीक है। तो I hope ये क्वेश्चन भी जो था आसान सा था, समझ में आ गया होगा। तो पार्ट नंबर फोर जो है आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है, इसे सॉल्व करें तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे लिखा सोल्यूशन, और सोल्यूशन लिखने के बाद आप क्वेश्चन को एक बार दोबारा से लिख लीजिए। तो दोबारा से लिखें तो ये हमारे पास आ गया माइनस का नंबर है तो एट डिवाइड बाय ट्वेंटी सेवन और इंडेक्स कितना है थ्री, ठीक है। तो इसको जो है सबसे पहले एक्सपोनेंशियल फॉर्म में बदल लेते हैं। तो एक्सपोनेंशियल फॉर्म में बदलें तो आ, ये हो जाएगा minus eight divide by twenty seven और यहाँ पे आ जाएगा वन डिवाइड बाय थ्री। इसके बाद हम क्या करते हैं, इनके फैक्टर्स बनाते हैं। इनको अगर बन सकते हैं तो एट के भी बन सकते हैं, ट्वेंटी सेवन के भी बन सकते हैं, ठीक है। तो फैक्टर्स बनाते वक्त जैसे एट है, ठीक है, तो ये फोर पे भी जा सकते हैं, फोर टू द एट, ठीक है, और फिर टू वन ज़ा टू। लेकिन ऐसे करने से कोई फ़ायदा नहीं होगा, हमें एक जैसे नंबर को ज़्यादा से ज़्यादा प्राइम फैक्टर्स में रखना है ताकि उनको पावर बना के पावरों को कैंसिल किया जा सके, ठीक है। जैसे अगर मैं इधर टू के साथ करूँगा तो टू फोर ज़ा एट, फिर टू के साथ करूँगा तो टू फोर टू टू the four, ठीक है, और फिर यहाँ पे टू वन ज़ा टू आ जाएगा, तो टू की पावर थ्री आ गई और थ्री थ्री से मिलेगी तो कैंसिल हो जाएगी। तो ऐसे यानी कि इन क्वेश्चन को देख के सॉल्व करना होता है। तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस का नंबर था तो माइनस ही लिख देते हैं, इधर आ जाएगा टू, यानी हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है, या फिर अब क्योंकि आप लोगों को चीज़ें समझ में आ चुकी हैं, डायरेक्टली जो है टू की पावर थ्री लिख दो तो क्वेश्चन छोटा भी हो जाएगा और आसान भी है, वरना एक स्टेप एक्स्ट्रा करना पड़ेगा। तो यहाँ पे भी टू की पावर जो है वो थ्री कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया टू की पावर थ्री और नीचे जो है ट्वेंटी सेवन को करें तो ये ट्वेंटी सेवन है, तो कौन सा ऐसा नंबर है जिसको तीन दफ़ा मल्टीप्लाई करें तो आ, ये आ जाए, ठीक है। तो थ्री के साथ ये आ जाएगा, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री the nine and three one ज़ा थ्री, तो थ्री को थ्री टाइम्स करेंगे तो ये आ जाएगा। तो दोनों फैक्टर्स हमने मालूम कर लिए, तो यहाँ पे भी कर लेते हैं थ्री की पावर थ्री और यहाँ पे जो है आप लोगों का जो होल चल रही है पावर वन डिवाइड बाय थ्री चल रही है, तो वन डिवाइड बाय थ्री लिख दिया आपने। इसके बाद आगे अगर चलें तो हम आ, क्या कर सकते हैं, हम इसको अलग-अलग भी कर सकते हैं और इकट्ठा भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अलग-अलग ही कर लेते हैं, जैसे अगर अलग-अलग करें तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस टू की पावर कितनी है थ्री और ऊपर से आ गया वन डिवाइड बाय थ्री और नीचे जो है कितनी आ गई थ्री की पावर है थ्री और साथ में ये वाली जो ऊपर मौजूद थी ये आ गई वन डिवाइड बाय थ्री, ठीक है। तो ये इससे कैंसिल, ये इससे कैंसिल और पीछे के हमारे पास क्या बच जाएगा minus only two divide by three बच जाएगा, ठीक है। और ये इसकी सिंपलेस्ट फॉर्म है, तो यही इसका जो है आंसर है। फर्दर तो इसको आप सॉल्व नहीं कर सकते। इस चीज़ को ऐसे भी किया जा सकता है और आ, एक और तरीके से भी किया जा सकता है, जैसे आ, यहाँ पे इसके बाद ये स्टेप कर रहा हूँ कि आपको टू डिवाइड बाय थ्री, क्योंकि ऊपर भी तीन पावर है नीचे भी तीन पावर है, तो इनको एज अ होल भी आप लिख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आ गई, बाहर जो है वो वन डिवाइड बाय थ्री मौजूद है, तो यहाँ पे वन डिवाइड बाय थ्री और ये इससे कैंसिल, पीछे टू डिवाइड बाय थ्री बन जाएगा। तो इस तरह मैंने ये तरीका भी बता दिया, हो सकता है कि टीचर्स जो हैं ज़्यादा से ज़्यादा समझ में आएगी मैं तो आप लोग किसी भी टीचर की आसानी से समझ सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन भी हमारा सॉल्व हुआ और ये एक्सरसाइज भी फाइनली सॉल्व हुई। इसकी एग्जांपल जो है वो भी अहम है, वो भी यहाँ पे सॉल्व कर देता हूँ ताकि आप लोग लोगों के टेस्ट या पेपर में वो एग्जांपल आ जाए तो उसे भी सॉल्व कर सको। तो ये आ गई आप लोगों की एग्जाम्पल नंबर टू और हमने इसे क्या करना है, Simplify करना है। तो Simplify करने के लिए सबसे पहले तो इधर सोल्यूशन लिखा जाता है, तो आपने लिख दिया यहाँ पर सोल्यूशन। सोल्यूशन लिखने के बाद क्वेश्चन को दोबारा से लिख लेते हैं। तो क्वेश्चन है आपका sixteen x raise to four और वाई रेस टू फाइव और बाहर पावर इंडेक्स इसका थ्री आ गया, ठीक है। तो इसको भी सॉल्व करने के लिए Exponential में बदल लेते हैं। तो Exponential में बदलेंगे तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सिक्सटीन एक्स की पावर फोर वाई की पावर फाइव, अभी लिखी रहने देते हैं, और ये Exponential में हमने कन्वर्ट कर लिया, ठीक है। कन्वर्ट करने के बाद अब हमें क्या देखना है, हमें ये देखना है कि थ्री पावर है इसकी बाहर, तो हमने क्या करना है, अंदर जितने भी एक्स सिक्सटीन या वाई जो भी है उनको कोशिश करना है थ्री की पावर में रखें, क्योंकि थ्री की पावर में रखेंगे तो कैंसिल होगा थ्री, ठीक है। तो इस चीज़ को सामने रखते हुए सबसे पहले तो नंबर आ रहा है, तो नंबर के फैक्टर्स बनाएं तो टू के साथ भी बन सकते हैं, two eight the sixteen, two two the sorry two four ज़ा एट और टू टू द फोर और टू वन ज़ा टू, ठीक है। तो चार दफ़ा दो आ गया, ठीक है। तो यानी कि यही ठीक है, अगर फोर को मल्टीप्लाई फोर से करेंगे तो दो फोर बनेंगे, उसका हमें फ़ायदा नहीं होगा, टू पावर बनेगी, ठीक है। तो चार दफ़ा लिख लेते हैं, बाद में इसको कम कर लेंगे। तो यहाँ पे लिख लेते हैं टू की पावर हम फोर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अच्छा मैं ऐसे नुक्ता डालूँ इसका मतलब भी मल्टीप्लाई होता है, ठीक है। और अगर मैं कहीं पे ये डाल दूँ इसका मतलब भी मल्टीप्लाई होता है, ठीक है। और कहीं पे अगर ऐसे कर दूँ तो इसका मतलब भी मल्टीप्लाई होता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे ऐसे कर लेते हैं, टू की पावर फोर हो गई। इसके बाद इधर जो है x की पावर फोर है, ठीक है। तो x की पावर फोर है तो हमें कि क्या चाहिए, थ्री चाहिए, ठीक है। तो हम इसको क्या कन्वर्ट करते हैं, आ, बल्कि अभी तो मैं डायरेक्टली ऐसे ही कर लेता हूँ, अगले स्टेप में सारे करूँगा तो आपको समझ में आ जाएगा। तो इस मल्टीप्लाई को भी हटा देते हैं, x की पावर फोर, y की पावर फाइव और यहाँ पे आ जाएगा वन डिवाइड बाय थ्री। सिर्फ नंबर को मैंने पावर में बदल दिया, ठीक है। अब इन सारी वैल्यूज़ को हम थ्री के हिसाब से पावर बनाएंगे, ठीक है। आ, जैसे टू की पावर फोर है तो मैं ऐसे करूँगा, टू की पावर एक बार बना दूंगा थ्री, ठीक है, और एक बार बना दूंगा वन, ठीक है। तो उससे क्या हो जाएगा, मैं इसको यानी पहले बता चुका हूँ मैं कि पावर्स जैसे टू की पावर चार दफ़ा है ना, तो इसको मैं अपने हिसाब से कन्वर्ट कर सकता हूँ। तो एक दफ़ा मैं तीन कर लेता हूँ, एक दफ़ा एक, तो इन दोनों को जब जमा करूँगा तो मेरे पास फोर ही आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से अलग अलग किया जा सकता है। तो यहाँ पे यानी कि मैंने इसको एक बार थ्री कर लिया, एक बार वन कर लिया, ताकि थ्री जो है वो कैंसिल हो सके। इसके बाद x को कर लेता हूँ, x की भी पावर एक बार थ्री कर देता हूँ और एक बार मैं वन कर देता हूँ। अच्छा, वन मैं ऊपर लिख रहा हूँ आप लोगों को समझाने के लिए, लेकिन यूजली वन या जो वन पावर होती है उसको लिखते नहीं है, ठीक है। अगर मैंने यहाँ पे वन नहीं लिखा तो इसका मतलब यहाँ पे भी वन है, यहाँ पे भी वन है, आप समझ लीजिएगा, ठीक है। लेकिन अभी आप बेसिक लेवल पे तो ऐसे ऐसे लिख देता हूँ, कोई इससे समझ में आ जाएगा आपको। तो यहाँ पे x की पावर थ्री और x की पावर वन, और फिर इसी तरह y आ गया, y की फाइव पावर है तो मुझे थ्री के हिसाब से कैंसिलेशन करनी है, तो एक बार थ्री कर लेता हूँ, एक बार थ्री करूँगा तो फिर पीछे दो बच जाएगी। जैसे y की पावर फाइव थी तो मैं एक बार कर लेता हूँ थ्री और एक बार कर लेता हूँ टू, तो इसका आंसर भी यही आएगा। तो अब हमें अब हमने अपने थ्री के हिसाब से कर ली पावर को कन्वर्ट, अब कैंसिलेशन हो सकती है। तो यहाँ पे ब्रैकेट थी, ब्रैकेट डाल दो, और होल की पावर वन डिवाइड बाय थ्री चल रही थी तो होल की वन डिवाइड बाय थ्री लिख दी। अब जो है इसको अब मैं देखिए अलग अलग कर लेता हूँ, टू की पावर थ्री, ठीक है, मल्टीप्लाई वन डिवाइड बाय थ्री, क्योंकि ये वन डिवाइड बाय थ्री जो है अंदर सारों के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है, तो अब सारों के साथ कर देते हैं। टू की power three multiply one divide by three, फिर मल्टीप्लाई डाल देते हैं। टू की power one multiply one divide by three, जो जिसको मैं डायरेक्टली वन डिवाइड बाय थ्री ही लिख देता हूँ ताकि आप लोगों को आसानी हो जाए, ठीक है, क्योंकि दोबारा से बताना पड़ेगा मुझे एक तो।
यानी वन वन दा वन होता है, तो इसलिए चाहे तो मैं डायरेक्टली ऐसे लिख लूँ, चाहे मैं one multiply one divide by three करके लिखूँ, उससे फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो इसको अलग करके लिख लेते हैं। तो इसको भी हमने कर लिया। अब इसके साथ करना है तो यहाँ पे फिर मल्टीप्लाई x की पावर थ्री थी इधर, और बाहर से एक आएगी तो one divide by three. Further आगे चलेंगे तो x की पावर यहाँ पे वन डिवाइड बाय थ्री ही आ जाएगी क्योंकि वन के साथ मल्टीप्लाई होके। इसके बाद y आ गया तो y की पावर जो है यहाँ पे थ्री है तो बाहर से आ जाएगा तो वन डिवाइड बाय थ्री, और इधर y की पावर टू बची थी तो यहाँ पे two multiply one divide by three, ठीक है। वन नहीं लिखते लेकिन वन से बड़े नंबर लिखते हैं, तो इसलिए two multiply one divide by three लिख दिया। तो इस तरह मैंने सारे अलग अलग कर दिए ताकि आप लोगों को ईजीली समझ में आ जाए। और अब जो है आप देख सकते हैं कैंसिल हो जाएगा, तो ये इससे कैंसिल हो गया थ्री थ्री से, तो पीछे बच जाएगा ओनली टू, ठीक है। और मल्टीप्लाई टू की पावर वन डिवाइड बाय थ्री। इसी तरह ये इससे कैंसिल हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, और पीछे एक्स बच जाएगा, ठीक है, वन लिखते नहीं है, और मल्टीप्लाई इधर x की पावर वन डिवाइड बाय थ्री था तो यहाँ पे वन डिवाइड बाय थ्री लिख लो। इसके बाद जो है आ, यहाँ पे y है तो y की पावर थ्री थ्री से कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ पे वन लिख बच जाएगा, वन लिखते नहीं है, पीछे y की पावर टू वन से मल्टीप्लाई होगा तो टू हो जाएगा, तो यहाँ पे पावर आ जाएगी टू डिवाइड बाय थ्री, ठीक है। तो अब पता क्या चला आपको, पता ये चला कि ये टू, ये x और ये y, ठीक है, ये पावर वन के साथ हैं, ठीक है, और ये वन डिवाइड बाय थ्री है, ये वन डिवाइड बाय थ्री है और ये टू डिवाइड बाय थ्री, ठीक है। तो अब मैं क्या कर सकता हूँ, जो वन वन पावर वाले हैं उनको अलग कर लो, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसको अलग करूँगा तो ये आ जाएगा टू एक्स वाई, ये सब अलग हो गए, और इसकी पावर भी वन डिवाइड बाय थ्री है, ठीक है। तो तो इसको Radical की फॉर्म में लिख लेते हैं। Radical की फॉर्म में लिखूँ तो यहाँ पे आ जाएगा टू और यहाँ पे आ जाएगा थ्री, ठीक है। इसी तरह इसको Radical की फॉर्म में लिखूँ तो यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास, मल्टीप्लाई डालो या डायरेक्टली कर दो, फ़र्क नहीं है, x और इधर आ जाएगा थ्री, और इधर जो है यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा y, ठीक है, तीन बार डिनोमिनेटर है तो यहाँ पे आ जाएगा, और ऊपर टू है तो ये इसकी पावर बन जाएगा। तो अब जो है आप लोग इजीली देख सकते हो क्या कि आ, इसका इंडेक्स भी थ्री है, इसका इंडेक्स भी थ्री है और इसका इंडेक्स भी थ्री है, तो तीनों का इंडेक्स थ्री है और तीनों आ, जो है वो आ, यहाँ से टू भी चला गया, सॉरी यहाँ पे मैं टू लिख देता हूँ येलो की शक्ल में ही, ठीक है। तो अब मैं जैसे एक प्रॉपर्टी पीछे बताई थी, अगर कहीं पे लिखा हो टू एक्स वाई और थ्री, ठीक है, यहाँ पे थ्री है, तो इसको हम प्रॉपर्टी हमने पढ़ी थी अलग अलग करके भी लिख सकते हैं, जैसे थ्री और यहाँ पे आ जाएगा टू, फिर मल्टीप्लाई, ठीक है, यहाँ पे आ जाएगा मल्टीप्लाई, ना भी लिखो डायरेक्टली भी लिख सकते हो, प्रॉपर्टी में आपने देखा था, तो यहाँ पे भी लिख सकते हो एक्स थ्री और यहाँ पे भी लिख सकते हो वाई थ्री, ठीक है। यानी अगर कहीं पे इकट्ठे Radical के साथ हो तो उनको अपनी सिचुएशन के अकॉर्डिंग अलग अलग भी लिख सकते हो। तो वही चीज़ हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे। यहाँ पे जो है अलग अलग है, इनको मैं एक साथ लिख देता हूँ, ठीक है। कैसे लिखूँगा, तो हमारे पास टू एक्स वाई तो वैसे का वैसा ही बचा हुआ है, ठीक है, और यहाँ पे Radical डालूंगा। Radical के अंदर क्या है, टू एक्स और वाई स्क्वायर, तो मैं ये लिख दूंगा टू एक्स और वाई स्क्वायर, और बाहर इंडेक्स इसका थ्री है तो यहाँ पे थ्री लिख दूंगा, और हमारे पास यही इसका आंसर हो जाएगा। तो I hope समझ में आ गया होगा, प्रॉपर्टीज़ को देखा होगा तो अब आपके काम आया होगा, लेकिन मैंने वैसे नहीं देखा तो भी बता दिया कि ये, ये तीनों एक जैसी हैं, तीनों के अंदर Radical है और तीनों के इंडेक्स थ्री हैं, तो इनको इकट्ठा भी लिखा जा सकता है। तो इकट्ठा लिखेंगे तो इंडेक्स तीनों का तीन था तो तीन बाहर आ गया, और अंदर वाले जो भी रेडिकेंट्स थे उनको मैंने एक साथ लिख लिया टू एक्स वाई स्क्वायर। तो आ, थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। तो इस तरह से एक्सरसाइज ख़त्म हो गई। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, आ, क्योंकि 2.4 जो है वो आपको काफ़ी आसान लगेगी अगर ये सम एक्सरसाइज आप लोगों को समझ में आ गई। ठीक है, कुछ गलती हो गई हो तो मुझे माफ़ करिएगा, दिल लगा के पढ़िएगा। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में मुलाकात होती है। अल्लाह हाफिज़।